Hello and welcome back to everyone on my channel EDU MUST. So our today's topic is about voice. Voice देखिए हर एज का बच्चा देख सकता है, चाहे आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप टेंथ क्लास की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप जूनियर क्लासेस में हैं, चाहे आप बीए ग्रेजुएशन कर रहे हैं, तो आप किसी भी एज में हैं, आपको voice कहीं ना कहीं इसकी ज़रूरत ज़रूर पड़ती है। तो voice first of all हम let's start our topic. तो voice क्या होते हैं? voice को हम टू parts में डिवाइड करते हैं generally. Okay, first is active and second is passive. इतना तो हम सबने सुना हुआ है। नो what is voice? अगर हमसे कोई क्वेश्चन पूछ ले कि voice होता क्या है, आप मुझे ये बताओ, तो आप क्या बोलोगे? voice जो है it is a form of verb. Voice जो होता है वो it is a form of verb. तो मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में लेके चलती हूँ। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ मैंने इसकी डेफिनेशन इंक्लूड की है। Voice is a form of verb, it tells us whether doer is directly responsible for action और not. Means कि अग voice को हम फॉर्म ऑफ verb कहते हैं और ये हमें ये बताता है कि जो डूअर है क्या वो डायरेक्टली उस काम को कर रहा है या फिर वो डायरेक्टली उस काम में इन्वॉल्व नहीं है। देखिए सब्जेक्ट ज़रूर है वहाँ पर, बट वो डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है। तो अगर मैं आपको दो लाइनों में इसके बारे में समझाऊं तो सब्जेक्ट हमारा क्या है, if doer is active, doer जो है वो active है, सब्जेक्ट है तो active है। अगर वही सब्जेक्ट हमारा रिसीवर की तरह काम कर रहा है, subject is working acting as a receiver, then it is passive voice. Clear? इतना समझना है आपने बस कि सब्जेक्ट अगर डूअर है then it is active, और सब्जेक्ट अगर रिसीवर है then it is passive. Okay, now active voice जो है उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, कुछ इस तरह से आपने स्ट्रक्चर उसका देखा होगा, सब्जेक्ट verb plus object, ठीक है। ये तीन चीज़ें उसमें ज़रूर होंगी, तभी हम उसको active voice बोलेंगे। अगर उसके अंदर सब्जेक्ट होगा, verb होगी और ऑब्जेक्ट होगा तो हम बोलेंगे कि जो सेंटेंस है वो active में है, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, जैसे कि मैंने लिखा he writes a letter, he writes a letter. अब आप देख रहे हैं कि इस पे स्ट्रेस जो है वो डूअर के ऊपर है कि he writes a letter, he writes a letter means कि वो लेटर लिख रहा है, ठीक है। और इसी को अगर मैं हमें passive में बनाना हो तो हम क्या लिखेंगे, इसी को अगर मैं पैसिव में बोलूँ तो मैं बोलूँगी कि इसका स्ट्रक्चर पहले देख लीजिए आप कि ऑब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, वर्ब की थर्ड फॉर्म, बाय सब्जेक्ट। उसमें हमारा सिर्फ सब्जेक्ट, वर्ब एंड ऑब्जेक्ट चाहिए था, लेकिन पैसिव में हमें जो सब्जेक्ट था, ओके, जो हमारा सब्जेक्ट था वो अब हमारा ऑब्जे-, ऑब्जेक्ट बनेगा, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा उल्टा हो जाता है मामला, तो यहाँ पर इसका पहले आप स्ट्रक्चर देख लीजिए, बाकी बातें आपको कंफ्यूज कर सकती हैं कि ऑब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, वर्ब की थर्ड फॉर्म, बाय और सब्जेक्ट। वहाँ पर क्या था, ही राइट्स अ लेटर, ठीक है। यहाँ पर हमने क्या किया था कि जो हमारा सब्जेक्ट था उसको हमने ऑब्जेक्ट बना दिया, ऑब्जेक्ट था उसको हमने सब्जेक्ट बना दिया, और हेल्पिंग वर्ब को हमने यूज़ किया, और जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म थी उसको हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म बना दिया। हमने एक प्रेपोजिशन यूज़ की बाय। और तो Passive Voice की पहचान हमें कैसे होगी कि वहाँ पर आपको हेल्पिंग वर्ब मिलेगी, वहाँ पर आपको जो, अ, सब्जेक्ट है वो रिसीवर की तरह काम करेगा। अब सब्जेक्ट रिसीव कर रहा है, देखिए a letter is written by him, letter को उसके द्वारा लिखा गया। अब यहाँ पर लेटर पे ज़्यादा एम्फेसिस है, that is why it is passive. Okay, a letter is written by him, उसके द्वारा, अ, लेटर को उसके द्वारा लिखा गया। तो आपको पैसिव में क्या बातें मिलेंगी, आपको हेल्पिंग वर्ब मिलेगी, आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म मिलेगी, आपका जो सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट बन जाएगा, ऑब्जेक्ट है वो, अ, अ, सब्जेक्ट बन जाएगा, एंड वर्ब की जो है थर्ड फॉर्म यूज़ होगी। उसमें तो हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें लेकिन पैसिव में हमेशा हमेशा थर्ड फॉर्म यूज़ होगी। ये सिंपल सा फंडा है। एंड प्रेपोजिशन ज़रूर यूज़ होगी, हेल्पिंग वर्ब ज़रूर यूज़ होगी। और भी रूल्स हैं, मैं आपको समझाऊंगी। ओके, तो आप देखिए आपने अभी क्या सीखा कि सब्जेक्ट, Active Voice में सब्जेक्ट, वर्ब एंड ऑब्जेक्ट होता है। This is our active voice. Okay, और Passive Voice में क्या होता है, ऑब्जेक्ट जो है हमारा वो बन जाता है सब्जेक्ट, और जो सब्जेक्ट है वो हमारा बन जाता है ऑब्जेक्ट, ठीक है। और हम क्या यूज़ करते हैं, बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। ओके, एंड हम क्या और क्या यूज़ करते हैं, हम प्रेपोजिशन का यूज़ करते हैं। और हम क्या करते हैं, हम प्रेपोजिशन कोई भी बाय या वो अकॉर्डिंगली लगती है, और इस तरह से हम उसको यूज़ करते हैं। ओके।